नमस्कार दोस्तों मेरे खास स्वागत करती हूँ आपके अपने ही कुकिंग चैनल एसके सिंपल फूड पे तो मुझसे जोड़ रहने के लिए मैं चैनल को लाइक किजिए सेट किजिए कॉमेंट किजिए सब्सक्राइब करना मत भूलेगा बेल आइकन जूर दबाएगा जिन ऑपहutos के साथ आप सर्व कर सकते हैं आप ऐसे भी खा सकते हैं तो यह है टामाटर की मीथा है इस से काया करते हैं बारिक-बार यह तो यह बिल्कुल बचे हुए टामाटर से बनता है अर्वे रटी पूरे टमाटर को काट लिए और क्या क्या लगता देखते हैं मैं बनाते हूं टमाटर के एक मीठी सी चट्نी इसकी यह मैने टमाटर एक किलो लिया है और साथ मेजू क्या क्या लूंगी वह दिखा देते हूं मЯण नमक, चीनी भी लिया है, मैंने गुड भी लिया है, गुड मेरा है, ड़ाइ सो ग्राम से ठोड़ा ज़्यादा है, हमारा चीनी, तो कुल टोटा वे सास़जो ग्राम के लगबग होगा, और लिया हमने 5 फोरन मिर्च, थोड़े से किसमिस, थोड़े से खजोर लिये हैं, अगर आपके पस आम सुती है तो ले सकते हैं, यानि आम पापर मेरे पस नहीं है, मैं नहीं ले दिया, तो चलिए शुरू करते हैं, और लिया हल्दी थोड़ा सा, तो मैं ले रही एक क्विस्त में अच्छे वे सखीन healthy यी रह 주는 ऐस्त की दो तो पादी टोड़ें देतें इसको पर डालतें इसमें हम घी हो त इसमें डालते हम घी आ ये सब्सक्राइ लूर्च थे बर्सकार जी अकि पिधिन का रिख भूरिया जालती हूं उसे एक और अच्छा सा खुस्डूर आएगा और इसे के साथ डालती हूं आज करेंगे कम क्योंकि वाजपुरन गल जाएगा और यह दो मिर्च डालूंगी हलका सा तोड़के बढ़ना अगर हम नहीं तोड़ेंगा तो यह चटकेएगा इसे चला लेते हैं थोड़ा हो जाने देती हैं से हूं नमक आप ब्रत में अगर इसके बना रहे हैं आप बना रहे चाहिए तो यह जो नमक है आप ब्रत में अगर इसके चट्पी बना आप इस नमक को अबॉइड करिए यह इसकी जगह आप सिंधा नमस अगर ब्रत में खाते हैं तो डाले बना ना डाले अगर नमस में खाते हैं तो तो मैं एक से ज़ए चमस नमक डाल गूँ ताकि हमारा यह जो टमाटर हो गल्या और इसको अब मेडियम आज कर लूँगी औ करके इसको ढख दूँगी और इसके गलने तर बीक में चलाते हुए पकाऊंगे और इसे होटने देते हैं उसके बाद में दिखाते हैं आपको चलिए देख लेते हैं पानी कितना छोड़ दिया अभी और हो गाई तो अब यह मैं फिर से ढब देते हैं इसको तो यह अब देखिए बिल्कुल गल गया है और हम जो बचे हुए हैं उनको इस तरीके से दबाते हुए तो मिक्स कर लेंगे और अब हमें करके इसमें और जो समान है तो इसमें और जो हमारे समान है मसाले वो डालेंगे डालते हैं हल्दी मिर्च अब अपने स्वाद अनुसा रखे अगर चट पटा तीखा चाहते हैं तो बना मेक चमल डाल रही हूं और इसको मिला लेते हैं अच्छी तरीके से आच अब मेरा कम हो गया है तहले मेडियम पे रखा था मैने अब हम डालते हैं इसमें जो हमने बृट और चीनी ले रख एतर है वह एक किलु ह है थो हम थोड़ा कम गूर लेंगें अर्टा खाते ही ही तो आप पूरा ही किलो ले लीजी दिक्टे है यह खाली गुड़ लेजिए यह खाली चीनी है दूनों मिला के लेए इमें डाल देते हम गुड़ और प्रेसे हम धक देंगे दीज में चलाते हुए इसे गुड़ के गल में तर तो यह देखिए हमारा जो गुड़ डाला गया था वह मेल्ट हो चुक है लेकिन अभी पानी है तो थोड़ा और यह गाड़ा होगा तो इसमें डाल देते हैं हमारा जो किसमी से और खजूड़ और डालते हैं हम अपना नेवू का रस अगर आपके पास आम पापड़ है यानि आम सोती तो आप डाल सकते हैं उसको भी उससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है और मैं यह मीड ळेला यह इ investigating तो इसमें डाल देते हैं एक नीवू करस क्योंकि है थोड़ा क neiथा चड़ता बनाना है आपने देखा मैं इसमें मिर्च भी ढाल प्ता था तर एक नीवू करस में डाल देते हूं आपकर ज़्याद सिर्णा ह siento कहांट नहीं चाहते तो अपना डाले będzie一下 मिठ कर बीच में चलाते हुए इसको पकाएंगे थोड़ा गाढ़ा करेंगे तो चलिए इसे पका लेते हैं तो यह दिखिए हमारा धीर धीर गाढ़ा हो रहा है काफी लोग इसमें सिर्का या सिट्रिक असिड डालते हैं कि यह ज्यादा दिन चले पर मैं ऐसा कुछ नहीं डाल रही ह मी घर मीरे ज्यादा दिन बजता ही नहीं है अगर आप गार रखते हैं तो यह द सो फ्रीजिंत बीस- पैसे पचिछ दिन चल जा ज़एowego तो ईसके अगर ज्यादा दिन रखना वग तो आप इसमें सिर्ट्रिक एसिड ज़र हो बडा दे यह ज़्यादा नहीं चुट्की बह चलिए और सुखा लेते हैं कि दिखाती हूं आपको ते देखिए लगभग हो गया है और इससे हम गिराते हैं ते देखिए अपर दिख रहा होगा यह जब ठंड हो जाएगा तो और गाढ़ा हो जाएगा यह तब इसे बंद कर रही है आप हांसे भी इसे अंदाज लगा सकते हैं कि जब हम पहली छूते हैं तो यह पानी जासा लगते हैं और बाद में इसमें थोड़ा चिट-चिटा पन आ जाता है यह हमारा हो चुक है और हम इसे बंद करते हैं सर्व एक और तरीका आपको दिखाती हूं हम इस तरीके से कड़ तो यह हम जैसे डालते हैं यह गिर जाता है एक दम से साफ हो जाता तो हमारा चटनी नहीं हुआ रहता है तो यह हो चुक है तो मैं बंद कर देती हूं कटते हैं सर्व आप इसे पूरी पराठा किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं यह खाने में बहुत ही टेक्षी लगता है तो मैं इसे बर्तन में निकाल लेती हैं तो यह देखे हमारा त्यार है टमाटर के चटनी आप इसे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं तो आप भी बनाएए खाये मेरे तरीके से अब मुझे कॉमेंट करके जोड़ो बताए कि आप किस तरीके से टमाटर के चटनी बनाते है पचली मिलते हैं ने रेसिपी ने बेटे वसाथ नमस्कार धन्यवाद